सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएए तकि आपको मारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके दोस्तों यह है केमी कंपनी का ट्रीमर इसको 6 मेनी यूज करने के बाद में आज मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ तो देखते रहे इस वीडियो को नवस्कार दोस्तों मेरा नाम संदीप और आप देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल माई टेकनोलोजी सपोर्ट तो दोस्तों सबसे पहले हम बोक्स को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं बोक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है यहाँ पर ट्रीमर की कुछ इंपोर्मेशन दी गई है जो कि बागी ट्रीमर में दी होती है यहाँ पर आपको इसको च्यार गंटे चार्ज करने पर इसका बेकप मिल जाता आपको 240 मिनट का तो चलिए बोक्स को ओपन करते हैं तो दोस्तों हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके का बोक्स इसका मिल जाता है तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले हमें एक adapter मिल जाता है जो कि 5V output के साथ में हमें मिलता है तो चलिए charger को हम साइड में रखते थे हैं इसका कुछ आपको socket इस तरह का मिल जाएगा इसके बाद में यहां पर हमको मिल जाते हैं यह 4 clipper जो चारों अलग अलग साइज के हैं चलिए इसकी साइज को हम देख लेते हैं एक बार सबसे पहले जो साइज आती है वो आती है 3 mm की इसके बाद में जो दूसरी साइज है दोस्तों यह मिल जाती है हमको 6 mm और इसके बाद में मिल जाती है 10 mm और 10 mm के बाद में सबसे जो बड़ी साइज है वो है 13 mm की. इसके बाद में दोस्तो एक हमें बुरूस मिल जाता है इसको क्लीन करने के लिए और इसके बाद में हमारा लाश्ट को मेन आइटम है केमी ब्रांड का ये ट्रीमर. तो दोस्तों यह आपको कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा चलिए box को side में कर देते हैं और इसके बारे में हम देख लेते हैं तो दोस्तों इस trimmer का design आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा और यह जब इसको hold करते हैं आप में तो भी बहुत अच्छा फील होता है यानि इसकी side ज्यादा बड़ी नहीं है इसमें बजन भी ज्यादा नहीं है बहुत ही अच्छा trimmer है तो दोस्तों यहाँ पर आपको केमे की branding मिल जाती है और यहाँ पर आपको main highlight इसमें मिलता है यहाँ पर ही display मिल जाता है इसके बाद में कम से कम 20-25 पर सेविंग करने के बाद में यह 37% अभी भी है तो दोस्तों इसकी बेटरी आपको आपी अच्छी मिलने माली है उपर की side में आपको यहाँ पर white color मिल जाएगा on up करने के लिए यहाँ पर आपको button मिल जाएगा इसके साथ में आपको यह stainless steel का blade मिल जाएगा blade को adjust करने के लिए यहाँ पर एक knob दिया गया जिसकी साहता से आपको कम ज़्यदा कर शकते हैं और बाकि आप इसके साथ में clip लगाके adjust कर शकते हैं नीचे की side में दोस्तों यहाँ पर आपको black color मिल जाते हैं और पिछे की side में आपको charging का point मिल जाता है यहाँ पर आपको इसको adapter के साथ में attach करके इसको charge कर सकते हैं दोस्तों इसको बता दूं charge होने के लिए आपको कम से कम 4 गंटे का time देना होगा full charge करने के लिए और इसके बाद में आपको इसका 4 गंटे का battery का backup मिल जाता है आप वहां से click करके इसको purchase कर सकते हैं दोस्तों मैंने यह trimmer लिया था लगबग 900 रुपए में अभी इसकी price क्या चल रहे है मुझे पता नहीं कम जादा होती रहती है आप इसको अच्छे discount के साथ में purchase कर सकते हैं जब भी इस पे ओपर चले आप इसको ले सकते हैं दोस्तों मेरे इसाब से यह इस price में सबसे best trimmer है इससे पहले में मैं 2-3 trimmer यूज कर चुका हूँ उन सभी trimmer में से इसका response मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है और यह चलने में बहुत smooth है इसकी आवाज भी ज़्यादा नहीं है आपको फिरशे एक बार चालो करके दिखार दे रहा हूँ तो दोस्तों इसका vibrate बहुत कम है अगर आप यह trimmer करीनना चाहते हैं तो बेज जग इसको खरीच सकते हैं इसमें आपका पैसा वेस्ट नई होने वाला है तो दोस्तों यह थी एक trimmer की छोटी सी वीडियो अगर दोस्तों आपको यह वीडियो helpful लगी तो इस वीडियो को like और हमारे channel को subscribe जरूर कर देना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं next वीडियो में Thank you so much